हेलो फ्रेंट्स वेलकम तु मनिकिरा सोई आज मैं थ्रेट पनीर की रेसिपी से एर करने जा रही हूं स्नेक्स यह स्टार्टर में आप यह रेसिपी बना सकते हैं यह बहुत ही टेस्टी होता है इसके लिए सबसे पहले हम लोग चौमिन को बॉयल करके ठंडा होने के लिए अ और एक प्लेट में सेजवान चटनी टोमैटो सॉस चिली सॉस सोया सॉस लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करें मिक्स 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 करने के बाद इसमें चौप किया हुआ अद्रक लसुन और प्याज मिलाद लेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे अब इसमें प पनीर में ऐसे ही इस मिक्स्चर को अच्छे से कोट कर लेंगे अब एक प्लेट में ठंधा किया हुआ चॉमिन लेंगे और उसके उपर थोड़ा सा कॉर्ण फ्लोर डस्ट करेंगे इसको अच्छे से मिला लेंगे और इसके उपर पनीर के टुकडे को रखकर इसको अच्छे से लपेट देंगे ऐसे ही सारे पनीर के टुकडों में चॉमिन को उपर से लपेट लेंगे अचानक से आइगेस्ट के लिए ये बहुत ही अच्छा और जटपट रेसिपी है देखने में भी लजीज और खाने में बहुत ही टेस्टी आप इसको तुरंत बना सकते हो ये देखे सारे पनीर को मैं अच्छे से थ्रेड के उसारे पांद ले रहे हूँ थ्रेड मतलब चॉमिन के साथ उसको अच्छे से उसको पैक कर दे रहे हूँ पनीर छूप जा रहा है दिख भी नहीं रहा है किसी को पता भी नहीं चलेगा कि अंदर क्या है अब सारे थ्रेड पनीर को डीफ फ्राइ कर लेंगे दोनों साइड से अच्छे से पका के इसको साइड में रख लेंगे अब एक पैन में ऑईल लेंगे इसमें चॉप किया हुआ जिंजर गार्लिक और अनियन डाल कर इसको थोड़ा सा पकाएंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए इसके बाद इसमें तीनों सास मिला देंगे सॉस को थोड़ा पकने के बाद इसमें ग्रीन चिली और आधा चमच सेजवान चटनी मिलाके इसको थोड़ा सा पका लेंगे अब इसको थ्रेट पनीर के उपर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे यह देखो बन के तैयार है कितना टेस्टी दिख रहा है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना थैंक यू थैंक्स फर वाचिंग कि रहुँ करना चैनल करना चैनल